सो दोस्तों, आज की कहानी जो एक्सप्लेन करनी चाह रहे हैं उसका नाम है डगरी। तो कहानी शुरू होती है बर्फ के बीच थकी एक ओनल कंपनी से, जहां पे हम जॉन नाम के आदमी को देखते हैं, जिसे कंपनी ने वुल्फ हंटर की जॉब पर रखा हुआ है, क्योंकि जिस इलाके में ये लोग रहते हैं वो चारों तरफ से खतरनाक से घिरा हुआ है और इन्हें हैंडल करना जॉन को वह खूबी आता है। लेकिन इतने बहादुर इंसान की भी एक कमजोरी है और वो है उसकी वाइफ जिसने उसे छोड़ दिया है, लेकिन आज भी वो उसे बहुत प्यार करता है। अब एक दिन वो उसे लेटर लिखकर खुद की जान भी देने वाला था, लेकिन तभी उसे एक वुल्फ की आवाज सुनाई देती है और यहां उसे अपनी जिम्मेदारी याद आ जाती है। लेकिन यहां हम उसकी एक सच्चाई और पता चलती है कि जॉन को वुल्फ को मारना अच्छा नहीं लगता और उसे यह कम करना पड़ता है, क्योंकि उसकी यह मजबूरी है और पैसे सब कुछ करवा देते हैं। इंसान से बिल्कुल दिनों बाद जॉन और उसकी टीम अपने घर जाने के लिए तैयार होते, पर उसे दिन मौसम कुछ खास ठीक नहीं था, लेकिन वो लोग फिर भी जाने को तैयार। उनका प्लेन तूफान को चीरते हुए उड़ान भरता है, पर यह पायलट और उसके पीछे बैठी पैसेंजर के लिए मुसीबत बन जाती है। वेल शुरुआत में सब कुछ ठीक होता है, लेकिन थोड़ी ही देर बाद तूफान बढ़ाने लगता और प्लेन में टर्बुलेंस होना शुरू हो जाती है। अब सारे लोग बहुत घबरा जाते हैं। सबको इसी बात का डर था कि कुछ अनहोनी ना हो जाए, पर वो कहते हैं ना कि जिस चीज से तुम डरोगे वो तुम्हें और ज्यादा डराएगी। और देखते ही देखते प्लेन जमीन से टकरा जाता है और चारों तरफ अंधेरा छा जाता है। जब थोड़ी देर बाद जॉन की आंख खोल है तो वो दूर कहीं बर्फ में ढांका होता है और इस टापू पे खून जमा देने वाली ठंड थी, जिस वजह से वो फौरन सबसे पहले अपने साथियों के पास जाता है, अगर उनमें से कोई जिंदा है। और तभी वो देखता है कि पूरे प्लेन की धज्जियां उड़ चुकी थीं, चारों तरफ बसें और प्लेन का मालवा बिखरा हुआ था। और इसी दौरान उसे एक आवाज सुनाई देती है, जूस की एक साथी की थी जो क्रैश में बच गया था। अब जॉन उसे लेके क्रैश हुआ प्लेन के अंदर जाता है, जहां पर कुछ और सर्वाइवल सभी बचे हुए द जिनको बचाता है। पर एक आदमी जिसकी हालत बहुत ही खराब होती है, वो उनसे कहता है कि उसे बच्चा लो, उसकी एक सात साल की बेटी है। पर जॉन और उसके साथियों के पास कोई भी ऐसी चीज नहीं थी जिससे वो उसकी जान बचा पाते, और उसकी ऐसी हालत देखकर जॉन का एक साथी रोने लगता है, लेकिन वो फिर भी उसे बचा नहीं पाते। और उसकी मौत को देखकर सभी लोग बहुत ही ज्यादा डर जाते हैं कि अगर उन्होंने कुछ नहीं किया तो उनके साथ भी यही हो सकता है। अब जॉन कहता है कि हमारे साथ फिफ्टी और प्लेन उड़े द, हमें कोई ना कोई ढूंढने जरूर आएगा। लेकिन सच्चाई जॉन को भी पता होती है। वो सबसे कहता है कि हमें सबसे पहले अपनी जरूरतों की चीजों को एक इकट्ठा करना पड़ेगा, जिसके बाद हमें आग जलानी होगी। अगर हमने ऐसा नहीं कर तो हम ठंड से ही मारे जाएंगे। अब इसके बाद सब लोग चीजों को इकट्ठा करने लगते हैं, पर उसे प्लेन के आसपास चीजों से ज्यादा इनको लाशें बिखरी हुई दिखती है और उन्हें देखकर वह लोग बार बार डीमोटिवेट होते जा रहे।
द बिल्कुल देर बाद वो लोग सानों को इकट्ठा कर लेते हैं, जिसे वो बड़ी किसी आसानी से आग लगाने में कामयाब हो जाते हैं। और तभी हम देखते हैं कि उसे रात जॉन अपने साथियों के पास ए रहा होता है, तो अचानक से उसे पर एक वुल्फ हमला कर देता है और यहां जॉन अपनी स्किल का इस्तेमाल करता है। उसकी आवाज सुन के वहां उसके सारे साथी ये जाते हैं और उसे बचा लेते हैं। वर्ण आज शायद जॉनी लोगों से पहली मारा जाता, लेकिन उसे भेदी ने जॉन को काफी चोट पहुंचाई थी, जिसे देखकर उसके साथी वाले लोग बहुत घबरा जाते हैं। अब यहां जॉन माहौल को ठीक करने के लिए थोड़ा मजाक करता है कि वो कुछ ही देर में एक भेड़िया बन जाएगा, जैसे फिल्मों में होता है। और तभी उनका एक साथी उन्हें बताता है कि हम जिस जगह पे रुकी हैं वह शायद वुल्फ का इलाका है। जॉन पे तो एक ही वुल्फ ने हमला किए, अगर वो जून में होते तो हम कुछ नहीं कर पाते। और अभी हम उनके गुफा के करीब है, मतलब कि उनकी रेडियस में है, और वो जरूर हम पर दोबारा हमला करने आएंगे। लेकिन के आसपास जितनी लाशी पड़ी है उनकी स्मेल सुनकर वह जरूर यहां तक पहुंच जाएंगे। तो जॉन कहता है कि यह सच है, वुल्फ थर्टी मीटर के दायरे के अंदर में हमला करते हैं और यह बार बार आते रहेंगे, इसलिए हमें पहले उन डेड बॉडीज को ठिकाने लगाना होगा। और सारे लोग कम पर लग जाते हैं। अब एक डाइस नाम का आदमी होता है जो सबके वॉलेट चुराने लग जाता है, मतलब इस बंदे को अभी भी पैसे चाहिए द. और उसे ऐसा करते हुए देख जॉन देख लेता है, वो ऐसा करने से माना करता है, पर वो उल्टा जॉन को ही गलियां देने लगता है। उसे आदमी को यह नहीं पता था कि वो अगले पाल जिंदा रहेगा भी ये नहीं, पर उसे पैसे चाहिए तो जूस की जान से भी ज्यादा कीमती द. इसीलिए शायद कहते हैं कि लालच बुरी बाला है। अब लास्ट को हटाने के बाद इन लोगों को चारों तरफ से वुल्फ घर लेते हैं, पर जॉन को पता है कि वो आग से डरते हैं, इसलिए वो मशाल लेके उनके सामने तब तक खड़ा रहता है जब तक वो चली नहीं जाते। लेकिन अब वो कहता है कि हमें यह जगह सुबह होती छोड़नी पड़ेगी, क्योंकि भेड़ियों को अब पता चल चुका है कि हम यहां पर हैं। वो अपने साथियों से कहता है कि तुम लोग थोड़ा थोड़ा सो लो, मैं यहां बाहर पहरा देता हूं। सब लोग सोने चले जाते हैं, लेकिन बीच रास्ते में देख सुसु करने जाता है, पर उसे इस बात का जरा भी अंदाजा नहीं था कि यह उसकी जिंदगी का आखिरी सुसु होने वाला है। अब उसे अकेला देखकर भेड़िए उसे पर हमला कर देते हैं और जब सुबह होती है तो उन्हें उन लोगों की हांडी की कटी हुई लाशें प्लेन के बाहर मिलती है, जिसे देखकर सभी की फटकार फ्लावर हो जाती है। लेकिन जॉन का मानना था कि वो हमें खाना नहीं चाहते, वो बस हमें मार रहे हैं। हमें जल्द से जल्द किसी ऐसी जगह जाना होगा जो चारों तरफ से कवर हो। तभी उसे दूर कुछ पेड़ दिखते हैं, जहां पे जाना आसान तो नहीं था, पर उन्हें यह करना ही होगा। अब सारे फौरन अपने अपने सामान को इकट्ठा करना शुरू कर देते हैं और वहीं जॉन को अपनी बंदूक मिल जाती है जिसे वो वुल्फ को मारा करता था। इसके बाद वो कुछ पेट्रोल इकट्ठा करते हैं और फिर सभी लोग आगे बढ़ाने लगते हैं। पर यह सफर इतना आसान नहीं था। बर्फीले तूफान अपनी पिक पर दे और आगे इन्हें कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था।
ऊपर से ये लोग चारों तरफ से खुले हैं, भेड़िए कभी भी इन पर हमला कर सकते हैं और होता भी ऐसा ही है। इनका एक साथी की रह जाता है और जब तक इन्हें उसके बारे में पता चलता है वो भेड़ियों का खाना बन चुका था। अब ये लेकर जॉन और लोग भागते हुए उसे बचाने जाते हैं, पर तब तक वो दम तोड़ चुका था और अब इन लोगों को अपना एक एक कदम फूक कर चलना होगा, वर्ण किसी भी समय कुछ भी हो सकता है। अब जॉन और उसके बची हुई साथी आगे बढ़ते हैं, पर लेकिन उन पेड़ों की दूरी अभी भी काफी ज्यादा थी, जिसके पास पहुंचने पहुंचने अंधेरा हो जाता है। लेकिन ये फिर भी हर नहीं मानते और इसी बीच इनके पीछे फिर से भेड़ियों का झुंड पच जाता है, जिसे बचाना आप नाम की चिंता, क्योंकि वो बहुत ही ज्यादा दपर जॉन सबको भागने को कहता है और फौरन आग जलाने को बोलता है, जिससे ये डरते हैं। पर इतनी ठंड में आग जलाना भी मुश्किल हो रहा था, लेकिन यहां जॉन जो पेट्रोल लाया था वो लोग उसकी मदद से आग जला लेते हैं और उसे डर कर सारे भेदी भाग जाते हैं। लेकिन अभी भी इन्हें यहां से बाहर निकलना बहुत ही जरूरी है, किसी रोड की तरफ जाना जरूरी है। वेल, आप सभी लोग यहां पर रिलैक्स कर रहे थे, लेकिन तभी इन्हें एक अजीब सी आवाज आती है तो जॉन बताता है कि वो अल्फा की आवाज है, वो सबसे खतरनाक भीड़ जाए, हमें उसे मारकर उसे डील करना होगा। अब सारे लोग थोड़ा आराम करते हैं तो डाइस सबका मजाक उड़ता है कि हम लोग कुछ नहीं कर पाएंगे, हम सारे एक एक करके मारे जाएंगे, ये बांदा जॉन हमारा लीडर है जिसे खुद हमारी जरूरत है। तो जॉन उसका जवाब देती, वह बोलता है कि मुझे पता है कि तुम अंदर से डरे हुए हो, इसीलिए तुम ऐसी बातें कर रहे हो जिसे सब लोग तुम्हारी तरह हर मान ले, पर ऐसा होने वाला नहीं है, सब तुम्हारी तरह नहीं है। अब यह सुनकर वो गुस्से में ए जाता और अपना चाकू निकलकर जॉन को धमकाने लगता है, जिसके बाद उन दोनों में हाथापाई होना शुरू हो जाती है। पर जॉन के सामने वो कहां टिकने वाला था, वो बड़ी ही आसानी से उसे गिरा देता है। पर असली मुसीबत अब आती है दोस्तों, एंट्री होती है वुल्फ के सरदारों की, यानी कि अल्फा की, जो इनके सामने ही खड़ा था और इन्हें लगातार घूरता जा रहा था। उसका चेहरा देखकर सभी लोग बहुत ही ज्यादा डर जाते हैं, क्योंकि इतना खूंखार भेड़िया आज तक इन्होंने नहीं देखा था। पर जॉन की समझदारी से वो इन पर वॉर नहीं करता और वहां से चला जाता है। अब इन लोगों लगता है कि यह बच गए हैं, पर ऐसा होता नहीं है। कुछ ही देर में डाइस के पीछे से एक भेड़िया उसे पर अचानक से हमला कर देता है। अब सभी लोग उसे छुड़ाने की बहुत कोशिश करते हैं, लेकिन वो डाइस से बिल्कुल चिपक गया था और फिर जॉन बड़ी बहादुर से उसे लकड़ी से मार डालता है। अब जॉन कहता है कि यह बस एक मामूली सा हमला था, असल में अल्फा हमारी स्ट्रेंथ को चेक कर रहा था कि हम कितनी ताकतवर हैं, लेकिन यहां पर इनके लिए एक अच्छी चीज हो जाती तो फाइनली ने खाना मिल गया था, जिसे पकाकर वो लोग खा लेते हैं और अपना पेट भर लेते हैं।
पर यहां दाई से गलती कर देता है। वो उसे मारे हुए भेड़िए का सर जंगल की तरफ फेंक देता है, जिससे बाकी भीड़ ये थर्टी थर्टी चिल्लाने लगते हैं और वो बताना चाह रहे थे कि हम अपना बदला जरूर लेकर रहेंगे। तो जॉन सबको कहता है कि हमें यहां से आगे बढ़ाना होगा क्योंकि भीड़ ये अब बहुत ही ज्यादा गुस्से में आ चुके हैं। अब सारे लोग मशाल लेकर जंगल की तरफ भगाना शुरू कर देते हैं क्योंकि वही एक रास्ता है जहां से रोड मिल सकती है। सब चलना शुरू करते हैं। काफी देर चलने के बाद इन एक सर जगह मिलती है जहां पर आग जलाकर यह आज रात आराम करेंगे। इसी बीच डाइस कहता है कि हम जिस हालत में फंसे हुए हैं हमें तो गोद भी बचाने नहीं आएंगे। तो जॉन बोलता है कि मैं तो नाचती हूं, पर इतना जरूर जानता हूं कि अगर हम सही रास्ते पे चले तो हमारी मदद गोद जरूर करेगा। अब सभी लोग अपनी अपनी फैमिली के बारे में बातें करने लगते हैं तो जॉन को उसका बचपन याद आ जाता है जब उसके दाद उसे वुल्फ की कहानियां सुनाया करते। द इसी दौरान उनके एक साथी की तबीयत कुछ खराब होने लगती है और ऐसा इसलिए हो रहा था क्योंकि यहां पर ऑक्सीजन की काफी कमी हो गई थी। वेल फाइनली थोड़ी देर बाद उजाला हो जाता और सब लोग एक बार फिर से आगे बढ़ाने के लिए रेडी दा पर तभी इन्हें पता चलता है कि जिस आदमी की तबीयत रात में खराब थी वो अब इनके बीच में नहीं रहा। अब वो लोग उसे वहीं छोड़कर आगे बढ़ते हैं। कुछ ही दूरी पे जॉन को एक पेड़ मिलता है जिसको किसी इंसान द्वारा काटा गया था। वो यदि देखकर कहता है कि यहां जरूर कोई ना कोई आया होगा और इसी बीच इनके एक साथ को रिवर की आवाज सुनाई देती है। तो जॉन कहता है कि हमें रिवर को फॉलो करके आगे बढ़ाना होगा, तभी हम शेल्टर तक पहुंच पाएंगे। अब जब वो लोग आगे बढ़ते हैं तो वहां पर उन्हें एक बहुत ही बड़ी और गहरी खाई मिलती है। अब जॉन कहता है कि हम पीछे नहीं जा सकते, हमें यह पार करना ही होगा। ये लोग एक प्लान बनाते हैं कि ये अपने एक साथी को रस्सी बांधकर दूसरी तरफ भेजेंगे और वो साथी बड़ी ही बहादुर से एक छलांगा मारता है, लेकिन तभी उसकी रस्सी टूट जाती है। लेकिन जॉन और उसके साथ के लोग सही समय पर उसे पकड़ लेते हैं, जिसके बाद वो वहां पहुंचकर उसे रस्सी को बंद देता है। अब इन्हें एक एक करके रस्सी को पकड़कर उसे तरफ जाना होगा। सब लोग धीरे धीरे वहां पहुंच जाते हैं, लेकिन जब आखिरी आदमी की बारी आती है तो वो थोड़ा घबरा जाता है क्योंकि ऊंचाई से बहुत डरता था।